नमस्कार, Money Mantra में आपका स्वागत है। मैं हूं पंकज पचौरी। पिछले दिनों में अगर हम आपने हमारे कार्यक्रम देखे होंगे तो एक कार्यक्रम हमने किया था अनाज के बारे में कि देश में इस समय रिकॉर्ड अनाज पैदा हुआ है। दूसरा कार्यक्रम हमने किया था ऑटो सेक्टर के बारे में कि देश में इस बार रिकॉर्ड ऑटो उत्पादन भी हुआ है। लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ी समस्या है और वो है कि इस अनाज को और इस ऑटो को और हिंदुस्तान के तमाम जितने भी गुड्स हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने की, और ये समस्या भी है, बहुत बड़ा एक चैलेंज जो है वो हमारी इकोनॉमी के सामने है। और logistics और कंटेनर का जो बिजनेस है आज उसके बारे में बात करेंगे। हमारे साथ में तीन बड़े खास मेहमान यहाँ पर मौजूद हैं, तीनों ही इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं। अनिल गुप्ता साहब जो कि मैनेजिंग डायरेक्टर हैं container corporation of India limited के, सबसे बड़ी कंपनी हिंदुस्तान की जो है इस 80 फीसदी के आसपास सारा बिजनेस जो है वो आपके पास में है। और Ramesh Chandra Dubey हमारे साथ में हैं जो कि अध्यक्ष हैं association of container train operators के। सिर्फ 2006 में प्राइवेटाइज हुआ है ट्रेन का कंटेनर बिजनेस जो है, और अभी से ही उसमें काफ़ी तेज़ी देखी जा रही है। मुंबई में हमारे साथ में Ajay S Mittal हैं जो कि चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं Arshiya International के। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का आने के लिए। पहले हमको आपको ये बता दें कि इस समय हिंदुस्तान में समस्या ये है कि मुजफ्फरनगर में जो गेहूं पैदा होता है उसको चेन्नई तक पहुंचाने में ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं, ऑस्ट्रेलिया में जो गेहूं पैदा होता है उसको चेन्नई तक लाने में कम पैसे खर्च होते हैं। और ये अगर कहा जाए तो एक वाक्य में हमारे कंटेनर और लॉजिस्टिक इंडस्ट्री की सबसे बड़ी समस्या आपके सामने उसको रखते हैं। फिलहाल हालात यह है कि अगले 20 साल में अगर हिंदुस्तान को सात फीसदी हर साल प्रगति करनी है तो 2020 में हमें कोई लगभग 6000 मिलियन टन्स का फ्रेट का हमारा बिजनेस होगा। इस समय सिर्फ 2800 मिलियन टन है और इस समय हमारे पास में बिल्कुल कैपेसिटी जो है उसकी बहुत ज़्यादा कमी है। इसमें देखा जाए तो रोड से इस समय हमारे साथ हमारे मुल्क में कोई पैंसठ फीसदी जो फ्रेट है वो रोड से मूव करता है, सड़कों से मूव करता है और सिर्फ तीस फीसदी के आसपास रेल से मूव करता है। और जैसा कि मैंने बताया कि रेल में अभी क्योंकि प्राइवेटाइजेशन हुआ है इसलिए वो एक ऐसा क्षेत्र है हमारी अर्थव्यवस्था का जो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। और मैं आपसे ही शुरुआत इसमें करूंगा। बहुत ज़्यादा इसमें तेज़ी से काम करने की ज़रूरत है, वरना एक हज़ार एक करोड़ हम जो मोटरसाइकिल बनाते हैं हर साल में, अब 20 लाख कार बनाने लगे हैं एक साल में, 10 लाख के आसपास रेफ्रिजरेटर हम बनाते हैं। अनाज की मैंने आपको बात बताई, 20 करोड़ टन अनाज जो है उस सरकार को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना पड़ता है बड़े बड़े गोडाउन्स में। क्या आपको लगता है कि ये हम एक क्राइसिस की सिचुएशन से इस समय चल रहे हैं कि हमारे पास में पाइपलाइन नहीं है, सामान है?
देखिए, मैं आपको थोड़ा, आपने जो कहा वो काफ़ी हद तक सही है, फिर भी मैं इसमें थोड़ा सा आपका ध्यान इस पर दिलाना चाहूँगा। पहली बात तो जब हम रेल शेयर की बात करते हैं, हम रेल शेयर टनेज की शायद आप बात कर रहे हैं। टनेज में 35 प्रतिशत रेल से मूव करता है, करीब पैंसठ प्रतिशत रोड से मूव करता है। लेकिन इसके साथ में जो रेल के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है लीड। रेलवे की लीड, एवरेज लीड 635 किलोमीटर है, जबकि रोड की एवरेज लीड करीब 40-45 किलोमीटर है। और एक्चुअल ट्रैफिक आउटपुट हमेशा बिलियन टन किलोमीटर में होता है, टनेज इनटू एवरेज लीड।
हम्म ठीक है।
अगर टनेज इनटू एवरेज लीड लें तो ये जो रेल कोफिशिएंट है, rail share is somewhere around 55 to 60 percent and not 35 percent.
hmm जी ठीक है, ये नहीं ठीक है, हाँ।
ये, ये मैं थोड़ा सा ये बताऊंगा। दूसरा, ये रेल, भारतीय रेल इस वक्त करीब 900 ट्रेनें रोजाना लोड करता है और आ, आप सभी को मालूम है हमारा बहुत लंबा इंफ्रास्ट्रक्चर है। उन 900 ट्रेन्स में जो ट्रेन जो हमारा माल जाता है, कोयला, फूड ग्रेन्स वगैरह जाते हैं, फूड ग्रेन्स अभी कंटेनर में एक्चुअली मूव करते ही नहीं है।
Tubar.com.